कुदरत ने सभी को अलग रंग, रूप और आकार का बनाया है। कुछ जीव अपनी अजीवों गरीब बनावट के लिए दुनिया भर में बहुत फिमस हैं। इनी मैंसे कुछ ऐसे जीवों के बारे में आज हम आपको बताएंगे। हाई दोस्तों मैं हूँ शिबराम सिंग और आप देख रहे हैं टॉप न्यूज वर्ल्ड तो चलिए शुरू करते हैं। गैलापागोस में पाई जाने वाली ये मचली दिखने में बहुत ही अजीव है। इसको देखकर लगता है कि इसने अपने उंठों पर कहरे लाल रंगी लिप्स्टिक लगा रखी हो। लेकिन इसकी उंठ कुदरती लाल हैं जो दिखने में बहुत भयानक नजराते हैं। लाल उंठों की वज़े से इसे रेड लिप्ट बैट फिश कहा जाता है। इस बैट फिश को ठीक से तैरना नहीं आता। इसलिए समुदर में शिकार करने के लिए अपने पंखों को कवच के रूप में इस्तेमाल करती है। शूबिल ये सूडान, जांबिया और पूर्वी अफरीका में पाये जाता है। इसकी चूँच जूते के आकार की होती है। इसलिए इसका नाम शूबिल पड़ा, ये ग्रे और भूरे रंग के होते हैं। शूबिल, कचुआ, मचले और छोटे मगरमच का शिकार करता है। ये पक्षी बिलुक्त होने की कगार पर है, अब दुनिया में लगभग 8000 शूबिल ही बचे हैं। इस जीव को कई नामों जैसे ब्लू एंजल, ब्लू ग्लाकस, ब्लू ड्रेगन और ब्लू सागर सलक के नाम से जान जाता है। लेकिन ज्यादतर लोग इसे ब्लू ड्रेगन के नाम से जानते हैं। ब्लू ड्रेगन की खोज 1777 में हुई, ये समुंदर के गरम इलाके में पाये जाता है, इसके पेट में गैस होने की वज़े से ये पानी की सतय पर ही तेरता है। इसका हकार इतना छोटा होता है कि इसे हम अपने हाथ की हतेली पर भी रख सकते हैं। सभी ब्लू ड्रेगन हर्मा फ्रोडाइट हैं, यानि नर और मादा दोनों ही बच्चे पैदा कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, अगर वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज जैसे लाइक और शेयर करें, साथ इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें। नमस्कार दुस्तों।